Good morning friends, target high में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, हेल्थ डिपार्टमेंट से एनएचएम के थ्रू एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। पैरामेडिकल स्टाफ और नर्सिंग स्टाफ, साथ में मेडिकल फील्ड के अदर कई पोस्ट इसमें शामिल किया गया है। तो दोस्तों, कौन-कौन सा पोस्ट रहेगा, नंबर ऑफ पोस्ट कितने शामिल किया जाएगा, साथ में आपसे क्वालिफिकेशन क्या मांगा जाएगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कैसे आपको अप्लाई करना है, सारी डिटेल दोस्तों हम बात करेंगे वीडियो में। आप वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। साथ में इस नोटिफिकेशन के पीडीएफ के लिए दोस्तों आप हमारे Telegram channel और Whatsapp Channel को ज्वाइन कर लें। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन दोनों का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसी तरीके से ज्वाइन होकर इसको डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की और फर्स्ट में दोस्तों देख लेते हैं भर्ती विज्ञापन कहाँ से पब्लिश किया गया है। तो देख सकते हैं इसमें आरोग्य राष्ट्रीय आरोग्य अभियान कंत्राटी पद भर्ती प्रक्रिया जिला नंदुरबार। तो दोस्तों ये जो भर्ती विज्ञापन है राष्ट्रीय आरोग्य अभियान एनएचएम के थ्रू पब्लिश किया गया है। महाराष्ट्र से दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है, जिसमें केवल महाराष्ट्र के कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। बात करें पोस्ट की, कौन-कौन से इसमें पोस्ट हैं, तो 1 से 10 नंबर तक के जितने भी पोस्ट हैं दोस्तों वो मेडिकल ऑफिसर के लिए रहेंगे, जिसमें एम डी एम एस वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। हम बात करेंगे पैरामेडिकल स्टाफ के लिए, तो इसमें दोस्तों 11 नंबर पे जो पोस्ट है वो डेंटल सर्जन के लिए है, जिसमें B D S with 2 years के एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। टोटल पोस्ट की बात करें दोस्तों तो टोटल इसमें 6 पोस्ट है, ये आपको कैटेगरी वाइज भी बताया गया है। सैलरी इसमें आपको 30,000 दिया जाएगा और आयुष यूजी वाले कैंडिडेट के लिए, मेडिकल ऑफिसर के लिए रहेगा, इसमें एक ही पोस्ट है, इसमें भी बीएमएस वाले कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। अट्ठाईस हज़ार रुपये सैलरी रहेगा, एक पोस्ट एसटी के लिए इसमें शामिल किया गया है। और आरबीएस के प्रोग्राम के तहत दोस्तों मेल कैंडिडेट के लिए इसमें मेडिकल ऑफिसर के लिए है, बीएमएस वाले कैंडिडेट के लिए, जिसमें टोटल 5 पोस्ट है, अट्ठाईस हज़ार रुपये सैलरी रहेगा। 14 नंबर पे भी बीएमएस के लिए ही है, फीमेल कैंडिडेट के लिए इसमें 7 पोस्ट है, ये आपको कैटेगरी वाइज बताया गया। नेक्स्ट दोस्तों बीएमएस के लिए 5 पोस्ट और शामिल किया गया है, जिसमें सेम आपसे क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है और अट्ठाईस हज़ार रुपये सैलरी है। हॉस्पिटल मैनेजर के लिए दोस्तों एक पोस्ट शामिल किया गया है। Any medical graduation with M P H, M H A, M B A in health. तो दोस्तों आपके पास ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, प्लस आपका ये जो कोर्स बताया इनमें से कोई से भी कोर्स आपका कंप्लीट होना ज़रूरी है। सैलरी आपको 35,000 दिया जाएगा और इसमें डीआईसी मैनेजर और सीपीएच कंसल्टेंट के लिए भी इसमें पोस्ट शामिल किया गया है, जिसमें सेम क्वालिफिकेशन आपसे मांगा जा रहा है और एक एक पोस्ट सभी पोस्ट के लिए शामिल किया गया है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात कर लेते हैं इंजीनियर बायोमेडिकल के लिए, जिसमें एक पोस्ट है और आपके पास बायोमेडिकल इंजीनियर का ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। ओपन कैंडिडेट के लिए, जनरल के लिए एक ही है, पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी है। अठारह नंबर पे दोस्तों आपको रेडियोग्राफर एंड X-ray technician का पोस्ट देखने को मिलेगा, जिसमें टोटल दो पोस्ट है और क्वालिफिकेशन में दोस्तों आपसे ट्वेल्थ पास मांगा जा रहा है। आपका ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम के साथ होना चाहिए, प्लस आपके पास बीएससी इन मेडिकल रेडियोलॉजी या डिप्लोमा इन रेडियोलॉजी। तो इसमें डिग्री वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे, प्लस जिनके पास डिप्लोमा होगा वो भी एलिजिबल हैं। आपके पास रेडियोलॉजी में डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। सत्रह हज़ार दोस्तों फिक्स आपको इसमें सैलरी दिया जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों इसमें Pharmacist के लिए पोस्ट शामिल किया गया है, टोटल चार पोस्ट है, डी फार्मा और बी फार्मा। तो इसमें डिग्री और डिप्लोमा दोनों कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं। टोटल आपको इसमें चार पोस्ट देखने को मिलेगा, जिसमें आपको सत्रह हज़ार रुपये फिक्स सैलरी दिया जाएगा। ट्वेंटी नंबर पे दोस्तों आपको Lab Technician के लिए पोस्ट मिल जाएगा, जिसमें एक पोस्ट शामिल किया गया है और आपका जो क्वालिफिकेशन है इसमें ट्वेल्थ पास होना चाहिए, diploma in medical laboratory technology के साथ। और इसमें दोस्तों रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है, महाराष्ट्र पैरामेडिकल काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल रहेंगे। टोटल एक ही पोस्ट शामिल किया गया है, जिसमें आपको सत्रह हज़ार रुपये फिक्स सैलरी दिया जाएगा। ट्वेंटी वन नंबर पर काउंसलर के लिए है, दो पोस्ट है, एम एस डब्ल्यू वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे, बीस हज़ार रुपये सैलरी दिया जाएगा। आइडियोलॉजिस्ट के लिए दोस्तों डिग्री मांगा जा रहा है, डिग्री इन आइडियोलॉजी का एस सी के लिए एक पोस्ट है, पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी है। नेक्स्ट दोस्तों न्यूट्रिशन के लिए पोस्ट इसमें शामिल किया गया है, BSc nutrition home BSc and nutrition with two years के एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे, बीस हज़ार रुपये सैलरी दिया जाएगा। अब दोस्तों लास्ट पोस्ट की बात कर लेते हैं, ट्वेंटी फोर नंबर पे Staff Nurse के लिए केवल दोस्तों इसमें फीमेल कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। टोटल इसमें पोस्ट की बात करें तो थर्टी टोटल पोस्ट है और दोस्तों इसमें केवल जीएनएम वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं। बीएससी नर्सिंग जो कंप्लीट किए हैं वो इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे। ये आपको कैटेगरी वाइज बताया गया है कौन कौन से कैटेगरी के लिए पोस्ट है। टोटल पोस्ट की बात करें तो थर्टी टोटल पोस्ट है, बीस हज़ार रुपये आपको सैलरी दिया जाएगा। तो दोस्तों ट्वेंटी फोर अलग अलग पोस्ट के लिए ये भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है, जिसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो वन थर्टी एट पोस्ट शामिल किया गया है और आपको संविदा बेसिस पे इसमें पोस्टिंग दिया जाएगा। भर्ती विज्ञापन महाराष्ट्र से पब्लिश किया गया है, तो केवल महाराष्ट्र के कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट से दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है राष्ट्रीय आरोग्य अभियान के द्वारा। और अब बात कर लेते हैं इसमें आपको अप्लाई कैसे करना, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। तो अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको इसमें इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है, आपको ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा। थर्ड नंबर पे इसके लिए आपको बताया गया है इच्छुक उम्मीदवार। दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है वो महाराष्ट्र लैंग्वेज से पब्लिश किया गया है, तो जो भी लोकल कैंडिडेट हैं वो ज़रूर इसको समझ पाएंगे। आप इसको अच्छे से रीड कर लीजिएगा। इसमें आपको ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा। इसके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्मेट दिया गया है।
ये आपका एप्लीकेशन फॉर्मेट है, इसको आपको फिल करके इसके ऑफिशियल एड्रेस पे सेंड करना होगा। इसका ऑफिशियल एड्रेस दोस्तों आपको इसमें बताया गया है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये आपको सेकंड नंबर पे एड्रेस बताया गया है। इस एड्रेस पे आपको आवेदन जमा करना होगा। इसमें दोस्तों 11 से जो 24 नंबर तक के पोस्ट हैं उन्हीं को केवल अपना आवेदन सेंड करना होगा और जो कैंडिडेट 1 से 10 नंबर तक के लिए आवेदन करेंगे उनको डायरेक्टली इंटरव्यू में शामिल होना होगा। 1 से 10 नंबर तक के जो पोस्ट हैं दोस्तों वो मेडिकल ऑफिसर के लिए रहेगा, तो डायरेक्टली उनका इंटरव्यू होगा, उनको पहले से आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है। जो भी कैंडिडेट 11 से 24 नंबर तक के पोस्ट हैं उनमें से किसी भी पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे तो उनको एप्लीकेशन फॉर्मेट सेंड करना होगा। ये आपको एड्रेस बता दिया गया है, इस एड्रेस पे आपको अपना आवेदन सेंड करना है। आप डायरेक्टली वहाँ पे जाके सेंड कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप अपने किसी भी स्पीड रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से आवेदन सेंड कर पाएंगे। आपको 10 सितंबर तक समय दिया गया है शाम को 5 बजे तक आवेदन करने के लिए। तो यदि आप एलिजिबल हैं आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और एप्लीकेशन फॉर्मेट के साथ दोस्तों आपको रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट भी सेंड करना होगा। ये आपको डॉक्यूमेंट के बारे में बताया गया है। आप जिस भी डिग्री डिप्लोमा के बेस पे आवेदन कर रहे हैं वो आपको सेंड करना होगा सेल्फ अटेस्टेड करके, साथ में अदर डॉक्यूमेंट भी सेंड करना होगा। और एप्लीकेशन फॉर्मेट के साथ दोस्तों आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करना है। इसके लिए आपको बताया गया है जो भी कैंडिडेट जनरल कैंडिडेट है उनको 150 रुपये फ़ीस पे करना है और रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट को 100 रुपये फ़ीस पे करना होगा। आपको दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस डिमांड ड्राफ्ट के रूप में बनवाना होगा। डिमांड ड्राफ्ट किसके नाम पे बनवाना है ये आपको बता दिया गया है। District integrated health and family welfare society Nandurbar के नाम पे दोस्तों आपको ये अपना application form sorry application fees pay करना होगा। और बिना एप्लीकेशन फ़ीस के दोस्तों यदि आप अपना आवेदन वहाँ पे सेंड कर रहे हैं तो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो इस चीज़ को आप ध्यान ज़रूर दें, विदाउट एप्लीकेशन फ़ीस के आपको अपना आवेदन सेंड नहीं करना है। और इसमें आपको एज लिमिट के बारे में बता दिया गया है, 18 से 38 वर्ष इसमें एज लिमिट दिया गया है। और जो भी कैंडिडेट मेडिकल ऑफिसर के लिए आवेदन करेंगे उनको 70 ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है। तो इसमें सारी डिटेल बताया गया है दोस्तों, जो भी महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं इसको अच्छे से रीड कर पाएंगे। और इसमें जितने भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन रहा मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुका हूँ। इसमें दोस्तों बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। तो इसके लिए भी आपको इसमें बताया गया है लास्ट में, आप इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। ये आपको बताया गया है पोस्ट वाइज, तो आप इसको रीड कर लीजिएगा हमारे Telegram channel से पीडीएफ डाउनलोड करके। यदि ज्वाइन नहीं किए तो ज्वाइन कर लें, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा। आप दोस्तों Telegram channel और Whatsapp Channel को भी ज्वाइन कर लें, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इजी तरीके से ज्वाइन हो सकते हैं। और ये नोटिफिकेशन के पीडीएफ में सारी डिटेल आपको बताया गया, आप इसको रीड कर सकते हैं। और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ में दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। हम हर दिन ऐसी जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करते रहते हैं। Thank you so much.